मातुर अमरे रमन विहारी के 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 प्रायेन देव मुनया स्वविमुक्ति कामा मौनंचरंति विजने नपरार्थ निष्ठा नेतान विहाय अक्रपनार विमुक्ष एको नान्यंत्वदस्य शरणं हमतो नुपश्य। देखो भक्तों की परंपरा में प्रलाद जी का नाम सबसे उचा है सबसे उचा है प्रलाद जी के गुरुवे और नारद जी है लेकिन भक्तों के स्वरण में गुरु के पहले भी इस शिष्ष का नाम लिया जाता है तल्हाद नारद पराशर पुंडरी का व्यासां बरीश शुकशवन कभीश मदाल भ्याँ रुक्मांगदार जुनवसिष्ठ बिभीशन आदीन पुणियान इमान परमभाग वतां स्मराँ रोज सबेरे उठकर के संतों का स्मरण करना जी पर्ला जी का नाम उनमें पहला लिया जोकि नारद जी उनके घुरु जी है उनका नाम बाद में इस एक श्लोक ने पर्ला जी को सबसे महान बना दिया यह एक भावना पर्ला जी ने एक तो कहा कि ठाकर मुझे नरकों का डर नहीं मुझे किसी बात का डर डर के वल एक बात का है कहीं मेरी जिवां से आपका नाम नहीं हट जाए पर कहीं मेरे रदे से आपका प्रेम नहीं दूर हो जाए देखो अंतक करण में भगवान की भगवान की कृपा के बिना जागरत नहीं होती पर भगवान की कृपा के बिना वो टिकती नहीं भगवान का सबसे उंचा प्रसाद है इससे उंचा कोई प्रसाद नहीं ज्यानियों के शिरोमनी है उद्धोजी महराज और भगवान के अंतरंग ज्यानी सखा है और सारा ज्यानों पदेश होने के पश्टात उद्धोजी ने क्या मांगा है रतिस्याद अनपाई नी कृष्ट मुझे कृष्ट नहीं चाहिए लेकिन तुम्हारे चरणों में मेरा प्रेम निरंतर बना रहे इतनी मेरे उपर कृपा करना क्योंकि कृष्ट की कृपा के बिना कृष्ट का प्रेम भी नहीं मिलता है उनका प्रेम मिलना यही उनकी सबसे बड़ी कृपा है तो प्रलाजी ने कहा मेरा शरीर नरक में है कि और कहीं है मुझे इसकी कोई परवा नहीं लेकिन आपका प्रेम मेरे रिर्दे में निरंदर उचलता रहे आपका नाम मेरी मानी पर नित्य करता रहे और इसके परश्टा प्रलाजी इतना ही कहते है मेरे आस पास का जो सारा समाज है इन सब को भक्ती मार गगए ज्ञान हो जाए बोध हो जाए और ये आपकी भक्ती में लग जाए ऐसा कुछ करने का सामर्त मुझे दीजी क्योंकि सारे बड़े बड़े लोग व्यक्ति गत्मुक्ती की आकांग्शा लेकर के बैठे कोई कंदरा में बैठ करके योगाप डास कर रहा है कोई ठाकुर बाड़ी में बैठ करके अकेला ही पूझा अर्चा कर रहा है पर अलाजी कहते मुझे वो नहीं करना है कोई ज्ञानी बन गया कोई योगी बन गया प्रणला जी कहते नहीं मुझे तो ऐसा सामर्थ दो मेरे ठाकुर जिससे मैं लोगों के उद्धार में सहायक बन सकूँ नईतान विहायक पनान विमुमुक्ष एको यह प्रणला जी कि कितनी बड़ी बात है मैं आपके साथ वेकुंदाना नहीं चाता मैं मुक्तो हो जाना भी नहीं चाता मैं लोगों का उद्धार चाता देखो कोई ज्यानी है कोई योगी है और कोई संत है इसमें अंतर क्या है अरे ज्यानी भी तरते हैं योगी भी तरते हैं लेकिन ज्यान से प्रप्त होने वाली मुक्ती योग से प्रप्त होने वाली मुक्ती यह व्यक्तिकत बात है और भक्ति करने वाले संत यह चाते हैं कि हम के वलतरे नहीं जिस परमात्मा के मार्ग के उपर हम चले हैं दीवाने बन करके लाखों का समुदाय लोगों का उसी मार्ग में चलता रहे सतरती सतरती सलोकांस तारयती लोगों का उद्धार होते होते हमारा उद्धार हो जाए हमारा उद्धार हो गया और लोग तो पशु का जीवन जी रहे है, नहीं इन बेचारों को पता ही नहीं है यी जीवन क्या होता है उनको कौन समझाएगा नैतान विहाय, कृपणान, विमुमुक्षए को अकेले की मुक्ती मुझे नहीं चाहिए योगी में और संतों में ये इंतर होता है संतों में ये इंतर होता है इसलिए ध्यान रखना संसार का ये शर्वोच्च शब्द कोई है तो वह संत है सबसे उचा संत अपने लिए नहीं जीए संतों ने अपने मुक्ती की केवल आकांक्षा नहीं रखी संत सब के होकर के रहे सब के लिए रहे सब को लेकर के भगवान की ओर चले इसलिए निरंतर संतों का अनुगमन करना भगवान भी इन संतों को याद करते हैं साधवो अर्दें मैयं मगवान ने अंबरीश से का अंबरीश मेरी चाती को खुल करके देखो उस पे तुमें केवल संतों का समरण मिलेगा केवल संतों का मेरे रुदे में केवल संतों होते हैं क्योंकि उनके रुदे में केवल मैं होता हूँ इसके पश्चाद प्रलाज जी को भगवान ने बहुत लुभाने का प्रयास किया मांगो प्रलाज जी ने का नहीं ठाक और आपका भजन हमने कुछ मांगने के लिए नहीं किया और यदि आप देना ही चाहते हैं तो ऐसा मन दे दीजिए जिस मन में किसी से कुछ मांगने की आकांग शाही उजितना हो ये दिराशी शमे कामान वरा उस्तमवर अर्शव कामानाम रद्यसवरो हो भवतस्तुरने वरम ऐसा मन मांगा है प्रलाज जी ने जिस मन में किसी से कुछ मांगने की इच्छा निर्मानी में हो प्रलाज जी निशकाम है अरे कितनी बार भगवान ने का कुछ मांगो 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 प्रलाजी नहीं नहीं करते रहे कभी कभी मुझे ऐसा लगता है प्रलाजी की जगह हम होते न भगवान को इतना परेशान नहीं होना पड़ता मांगो कहने का आउकाश लंबी लंबी प्रिंटेट लिस्ट अपने पास तैयार है बुद्धिवान प्रलाद इस बात को जानते है कि मुद्शी की कामना आए अपूर नहीं है इसलिए वही धन्य है जिसने उनसे पिंड छुडा लिया कामना उनको रखते हुए मैं सुखी हो जाऊ अखंड सुख मुझे प्राप्त हो जाए यह संबव नहीं अखंड सुख तो केवर परमात्मा की भक्ती में ही है अन्द किसी बात में नहीं निश्काम परम निश्काम प्रलाज जी महराज भी अपनी निश्कामता में अहंकार की बूनी आने देना चाते पिछले संबल करके एकदम बोल दिये ठाकुर आप मुझे देना चाते हैं एक वस्तु मैं आपसे प्रामानिकता से मांगता हूँ एक बात और प्रलाज जी ने मांगा मन खोल करके मांगा क्या मांगा प्रलाज जी कहते है ठाकुर मुझे मेरे जीवन में एक बात की बेदना रही मेरे पिताशी ने आपका इतना विरोद किया पता नहीं आपके लिए क्या-क्या बोलते रहे आपसे वैर किया इन सब बातों के कारण उनका नरकों में जाना तै तरिया आप इस तुछ बक्त के उपर कुछ कृपा करना चाहते है प्रहो तो इतनी कीजिए मेरे पिताशी की दुर्गती नहीं हो जा अरे जिस हिरंड के शपू ने प्रहलाच जी को चाहे जितना कष्ट दिया मारने के लिए चाहे जैसे हत्कंडे अपना है उस अपने पापी बाप के भी लिए प्रहलाच जी के अंतक्र में वो करुणा है यह संत कारद है तस्मात पिता में पूयेत दुरंताद दुस्तराद अगात क्या उत्तर दिया भगवान ने भगवान बोले पागल बच्चे तुम्हारे पिता जी के उद्धार के लिए मेरी कोई आवश्टता नहीं है तुम्हारे पिता ने चाहे जैसा जीवन जी आ हो लेकिन जिस पिता ने संसार को तुम्हारे जैसा पुत्र दिया उस अकेले पिता के उद्धार की बात क्या तुम्हारी 21 पिडियों का उद्धार के वल तुम्हारे जन्म से हो गया ते सब तभी पिता पूता पित्र बिसहते नगर यत्सा दोस्य ग्रहे जातो भवान वई खुलपा वना भगवान प्रलाजी से कहते है अरे प्रलाज बेटा तुमने सारे कुल को पवित्र कर दिया कुलम पवित्रम जननी कृतार था वसुन्धरा पुन्यवती चतेन कुछ लोगों के जन्म से कुल पवित्र हो जाता है कुछ लोगों के जन्म मात्र से कुल पवित्र हो जाता है यह लगश पू के अपराद कम नहीं है लेकिन प्रलाजी के पुन्याई के कारण उनकी भक्ती के कारण उनके जीवन की पवित्रता के कारण यह सारी बाते गतारत हो गई भवान वही कुलपा बना प्रभू के वाक्या है अरे प्रलाज तुमने पूरे कुल को पवित्र कर दिया सारे कुल को तार दिया यह भगवान बोल रहा है कौन बोल रहा है इसका भी बड़ा महत्वा है हमारी अगली पीड़ी के बालक इस पकार के जन्मने चाहिए ऐसी आकांग शाहें माताओं को अपने अंतक्र में लखनी चाहिए जन्नी जने तो भक्त जन्नी या दाता या शूर भगवान के बक्ती करने वाला कोई भक्त मेरे कुल में जन्मने करके आ रहे देको माताओं की इच्छा के अनुसार बच्चे जन्मते हैं रात दिन माताओं को इन विचारों को अपने मन में रोज रोज लाना चाहिए जिचाहती पाड़लयाची दोरी ती जगाते उद्धरी हमारी शास्त्रों ने माँ को पहला गुरु माना है पहला गुरु बाकी साब गुरु बाद में इसलिए बच्चे महान है तो माताओं का गौरु है मेरे कुल में भगवान की बक्ती करने वाले बक्त का जन्म नहीं हो सका कोई बात नहीं दाता परमात्मा की सेवा में अपनी सारी संपत्ती लगाने वाला दानशूर मेरा पुत्र मेरा पौत्र मेरा प्रपौत्रों जो कमावे खूब और खुल करके धर्म के सेवाकारे में लगा रहें अपने लिए बटोरने के वास्ते तो सारा संसार बैटाई है मेरा बंगला अच्छा बनना चाहिए ऐसा किसको नहीं लगता लेकिन भगवान का मंदिर अच्छा होना चाहिए ऐसा जिसको लगे वो सच्छा बालत मन खूल करके गोमाता के लिए वेदों के लिए गरीबों के लिए दान करने वाला दाता या शूर भगवत भक्ती नहीं समझे दान करने जितना कमाये नहीं कम सकम हिम्मत के साथ कश्मीर की सीमा पर खड़े होकर के मात्रूमी के लिए जीवन का उत्सर्ग करने की तैयारी रखने वारा वीर बालत तो भी मेरे घर में या आप लोगों को गवरों का अन्वों होना चाहिए अपना जो आश्रम बीड में चल रहा है जिसमें सब जातियों के बालक है सब एक सो बीस बालक इस वर्ष उस आश्रम से च्छ बालक सेना में गए च्छ सेना के लिए उनको चुना गया याशूर भगवान की बक्ती करने वाला हो कुल करके दान करने वाला हो मात रूमी की रक्षा करने के लिए जीवन का उत्तर करने की तैयारी रखने वाला हो लेकिन भूले चुके भी जाडू लेकर के चलने वाला नहीं हो यह सब दिल्ली के जाडू वाले अधब पतन एक मागवरों में होती है एक बालक के जन्म के कारण वही अर्मो करती है अपने दूद को लजा हुआ जो ऐसे निकब में लोग निकलते हैं केवल निरुप्योगी ही नहीं देशत द्रूही परलाज जी महराज बक्तों के श्रोमनी प्षे भगवान के मुखसे जिसन के इस्तुती दी हाट जोड़ करके परलाज जी खड़े निस्म भगवान का पूजन हुआ और भगवान अंतरधार हुए निस्म भगवान की जै समयानसार परलाज जी का राजजा भी शेक हुआ कावेली नदी के अतरधार परलाज जी महराज को भगवान दत्तात्रे स्वामी का दर्शन प्राप्त हुआ भगवान दत्त प्रभु ने शी परलाज जी को योग का उपदेश किया दत्तावतार नित्यावतार है भगवान शुक्देव जी महराज वनन करते है राजन परलाज जी का चरित अक्चन तो उजवल है इसके परिश्चात भगवान शुक्देव जी महराज दर्शन आरज जी और नाराण जी के समवाद का वरिनन करते हैं जिसमें हम लोगों को सनातन धर्म का अतीव दिव्य वरिनन मिलता है उसके चलते चलते महराज परिश्चित ने भगवान शुक्देव जी से प्रश्चन पूछा परलाज जी की सुति में आपने गजेंद्र का उल्लेक किया था कौन थे ये गजेंद्र कैसे प्रभू ने उनका उद्धार किया भगवान शुक्देव जी महराज गजेंद्र की कथा का विस्तार से वर्णन करते है आसी गिरिवरो राजन स्रिकूट इतिविश्चुता खीरो दे नावरत श्रीमान योजना युतमुश्रिता खीर सागर में तिकूट नाम का एक परवत उस परवत के उपर स्वी प्रकार के प्राणियों का निवास अन्यक हातियों का बल रखने वाला गजेंद्र भी वहीं पर निवास करने वाला गजेंद्र इतना बलवान है कि कोई भी उसके सामने आने का साहस नहीं करता है बड़े बड़े खुखार पशु भी उसकी गंद पाते ही भाग जाते है हातिनों का जुन्द लेकर के ये गजेंदर एक बार गर्मी के दिनों में कहीं जा रहा है वन में और एकाय के एक सुन्द सुरोवर दीखा सुरोवर का शीता स्वादिष्ट सुगंद स्वच्छ जल साब को भाया सबने प्रेम से पिया पपव निकामन मिजे पुश्कर जृता हूँ सुरोवर का असपर से सबको अच्छा लगा गर्मी के दिन थे और सब उस सुरोवर में क्लिडा करने लगे गर्यंद्र को पतानी उसी सरोवर में एक मगर्मच्छ का निवास है और वो भी बड़ा बलवान है जैसे ही गर्यंद्र का खेल इदर चलता रहा चलता रहा एक आएक उस मगर्मच्छ ने आकर के अपने जबडे में गर्यंद्र का पकड़ लिया तहो तत्रकस्चन न्रपदै वच्छो दितो ग्राहो बलिया उस्चरणे रुशाग रही और में तो गजंद्र को ऐसे लगा कि स्चुद्र की तक को मेरे बल का पता नहीं है इसले इसने मुझे छेरा लेकिन पक को जटका देने के बाद जब ध्यान में आया किया रहे यह भी बलवान है तब गजंद्र थोड़ा बल लगा करके अपने पक को उसके मुझे से छुड़ाने का प्रयास करते है पक को छोड़ने की बात क्या उस ग्राह ने मगर बच्चे ने गजंद्र को हिलने भी नहीं दिया संकट गहराया अरे सारी हाथिने सारे उनके कलब मिलकर के गजंद्र को बाहर खिचने का प्रयास करते है पता नहीं कितना बल था उस बगर बच्चे में उसने हिलने भी नहीं दिया भगवान शुक्देव जी महराज बनन करते है राजन सुर्यास तो हो गया दोस्ता दिन चला गया अब संकट अधिकादिक गहराने लगा चार पांच दिन हो गया हाथिनों को भूक लगने लगी अब इसको छोड़ करके जाये तो ये डूब जाये न जाये तो भूक तो लगी है बद्दिमान प्रानी होता है हाथि पाली पाली से वे सारी हाथिने गजिंद को छोड़ करके जाती है और लौट करके आते समय उसके लिए भी कुछ घास फूस फलपूल लेकर के आती है ताकि वो वहाँ पर खड़ा खड़ा भी खाले क्योंकि वहाँ से वो हिल नहीं सकता वो फस गया है आने वाली हाथिन की सून में जो फलपूल है टुकुर टुकुर देखते रहता है अरे दस फैक्टरियों का मालिक है लेकिन आज अस्पताल में पड़ा है बेर से टिफिन आएगा तब ये खाएगा डिपेंडेंस ये दुख गजेंदर को कभी अनुवो नहीं हुआ था आज गजेंदर इस दुख से पीडित हो गया लेकिन लाचार भी था क्या करता भगवान शुक्देव जी महराज बनन करते है राजन बड़ विचितरबात ये भी हो गई अरे हाथिनों की संख्या गटने लगी दो चार गई पिर दो चार गई पिर और गई अब तो दो चार ही बज़ गई अच्छा जाने वाली सारी हाथिने अपने कलबों को बच्चों को सास लेकर के जाती है टावरे टूबरे साथे चाल बेटा अब दो चार ही बच गई देरें देव्याकुलोकर कि उनसे केता है आप तो भी मत जाना उनका ने जी हम कैसे जाएगी जो जाने वाली थी वो गई हम नहीं जाएगी ऐसा केचे केचे दो दिन के बाद वो भी गई अब अकेला रहे गया अब कोई नहीं रहा अब घजेंदर के मन में विचार आने लगा अब जिने मैंने अपना माना था और जिन के लिए मैंने अपना सारा जीवन लगा दिया यह सारे मुझे छोड़ छोड़ करके चले गए अब मेरा कौन अब मेरा कौन अब मेरा कौन और ध्यान रखना ये प्रश्ट उस गर्जे नराम के हाथी का प्रश्ट नहीं है हम सभी को इस प्रश्ट का उत्तर समय के रहते पाने की आवश्च रखता है जीवन के आंद सरोवर में क्लिडा करते समय इस बात को मत भुला देना कि मात नाम का मगरम अच्छ इसी में रहता है और जब मुर्त नाम का ग्राह जरबता है तब कोई अपना नहीं रह जाता ऐसे नहीं कहता हो कोई प्रेम नहीं करता लेकिन सभी के प्रेम की सबी की सिवा के एक सीमा है आकिर उस व्यक्ति को अपनी वेदना तो सोयम से नहीं है और जाते समय तो अकेले ही जाना है और आज कर बड़ी कठना है इस बात की है कि कहीं पर भी अकेले जाने का अब्यास नहीं दा कथा में जाना है तो कमपनी ट्रिप में जाना है तो कमपनी होटल में चलना है तो कम्पनी कलब में जाना है तो कम्पनी उपर जाना है तो तो मराट वाड़ा में कोई नई योजना बनी हो तो मुझे पता नहीं नो कम्पनी जीवन का यह एक अत्यंत कठोर सत्य ध्यान दखना अकेला आया अकेला ही जाता है कुछ भी साथ नहीं जाता कोई भी साथ नहीं होता गुले ने इस प्रष्ट के चिंतन में डूबा अकेला अब वो डूबता जा रहा है ऐसी अवस्था में आप शान तरह सके इसलिए भगवत गीता का अब्यास अभी कर लेना जिसने मन लगा करके गीता का कुछ अध्यन किया होगा उसको शान्ती की कला अपने आप अवगत हो जाती है अरे छोड़ो वाकी गीता एक पंक्तिवी याद है ने आपको सुर्दसर्वभूताना भगवान सब के सुर्द है इतना ही जिसने जान लिया गजिन्द ने कैसे जाना गजिन्द को पूर्व जन्म के सत्संग की याद आई हमारे सारे जन्मों में हमारे उपर जो जो संसकार हुए पर हमारे भीतर होते हैं और उन्हें हम पुना बाहर निकाल सकते हैं जो भी कुछ आपने पढ़ा जो भी कुछ आपने देखा जो भी कुछ आपने सुना वो सारा रेकॉर्ड तो हो गए आपके कॉम्पूटर में अब कैसे टाइम ट्रैक पर पीछे जाना और वहां जाकर के उस विंडो को खोलना यह अपनी एक कला है और यह योग के बिना नहीं आती यहाँ पर गजिन्द को जो एकांत मिला उस एकांत में उस तीवर भावना के कारण अपने आप उसका उत्तर मिल गया जब कोई भी साथ में नहीं होते हैं तब भी भगवार नाराएं जीव का त्याग नहीं करते हैं प्राग जन्मन ननुशिक शितम प्राग जन्मनी गजिन्दर ने मन को एकांत मा को याद करना आरंब किया गजिन्दर व्या को लोकर के पुकारने लगा आश्टर की बात ये है सारा नवो मंडल भर गया देवताओं से ये देवता देख रहे हैं गजिन्दर पुकार रहा है लेकिन देवता आगे आकर के बचाते नहीं है गजिन्दर पुकार रहा है नाराण को और देवता चाहते है कि वो हमें पुकारे सारे नवोताओं को अपने नाम अपने रूप का एक विशेश अभिवान है हम जाकर के उसको बाहर निकाल सकते है रहे एजिली ऐसे ही निकाल लेंगे लेकिन वो हमें पुकारता कहा है वो बुलाएगा तब जाएंगे कठनाई ये हो गई जिसको पुकारा है वो आया नहीं और जो आकर के खड़े है उनको गजिन्दर पुकारता नहीं गजिन्दर नहीं भी विचार किया नहीं अब मैं अपनी भक्ती में विविचार नहीं होने दूँगा अब भगवान नारायन के पधाकर मेरा उद्धा करने में ही मेरे जीने की शान है ने तो जो हो जाएगा मन्जूर है माद्रुक प्रपन्न पशुपाश विमोख्षणाय मुक्ताय भूरी करुणाय नमोलयाय भगमार्शुक देवजी महरार्वनन करते है गरेंद के दोनों नेत्र आकाश के और लगे है मुला का एक कमल का पुष्पागजेंदर ने अपनी सूंड में धारन कर लिया है परमात्मा की पूजा के लिए आकाश के और देखता हुआ वह प्रभू की परतीक्षा कर रहा है एक और तो वह आकाश की और तक्टकी लगाए हुए है और दूसी और उस सरोवर में डूपता जा रहा है मगर बच्चे उसे खीषता जा रहा है देवताओं को लगता है अब तो भी पुकारेगा अब तो भी हमारी और देखेगा डेजिंदर भगमान से कहते हैं ठाकुर मेरे जैसा एक पशु जीए तो क्या और मरे तो क्या इस स्रिट्री के चक्र में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं होने वाला है लगिन ठाकुर आज आपका दौर करके आकर मुझे बचाना इसलिए आवश्चक है कि यदि आज मैं डूब गया तो मेरे साथ आपका नाम भी डूब जाएगा व्याकुरो करके गजिंदर आकास क्यों देखता और इस प्रकार की करपनाय करता है क्या ठाकुर मेरी वानी को सुनने ही रहे क्या प्रभू के अंतकरन का करुना का भाव बदल गया क्या मैं उनको दिखता नहीं हूँ ऐसा कैसे हो सकता है नसे नदी सलो कसा अरो मराटी बाशा के ये काव्या आपने पढ़े नहीं क्या पढ़ा मराटी में नसे नदी सलो कसा नयन सल्व साक्षीरवी विशाद धरिला मनो नसुरभी विशक्षीरवी अगा प्रणत वत्छला मनतित्या जना पावला मनून तुमचाच मी समरत से सदा पावला करूबरी कृपा हरू व्यसन दीन हाता पला असे मनिधरा खरा भरवसा मला आप नए ठाकुर आप मुझे डूबने देंगे नहीं आप मेरा उद्दार करेंगे उसका अंतक्रन करन्दन करता है मुझे भरोसा तेरारा मुझे भरोसा तेरारा मुझे भरोसा तेरारा मुझे भरोसा तेरारा एक भरोसा तेरारा देख भरोसा तेरारा शरण शरण शांती तेरा तेरा राम अशरण शरण शांति के धाम मुझे मरोसा तेरा राम तेरा राम मुझे मरोसा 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 तेरा राम अशरण शरण शांति के धाम मुझे मरोसा तेरा राम अशरण शरण सांति के धाम मुझे मरोसा तेरा राम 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 एक बरोसा तेरा राव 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 अशर अशर अशां की देदा, मुझे बरोसा तेरा रा मुझे सहारा तेरा रा मुझे सहारा तेरा रा अशर अशर अशां की देदा, मुझे बरोसा तेरा रा अशर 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 अशां की देदा, मुझे बरोसा तेरा रा अशर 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 अशां की देदा, मुझे बरोसा तेरा रा अशर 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 अशां की देदा, मुझे बरोसा तेरा रा नमो नमस्तु प्यमसैय वेग, शक्तित्याया खिलधी गुणाय, प्रपन्य पालाय दुरंत शक्तये, कदीन्द्यानाम अनवा प्यवर्द्मने अत्त आर्थ व्याको लोकर के गजेंद्र भगवान नाराण को पुकारते हैं लेगिन प्रभु के आने का कोई आभास नहीं सारे अन्द्य देवताओं को लगता है, अरे हार करके आकिर तो भी ये हमारी ओर देखेगा, हमें पुकारेगा गजेंद्र का मन मानता नहीं और अईसा लगा कि वह अन्तिमक्षण आ गया कि ये डूबेगा और उसी इक्षन आकाश मंडल में वह कुंठनात भगवा नगी है इवं गजेंद्र मुपवार नितनर विशेशं ब्रह्मादयो विविधलिंग भिदाभिमाना सारे उपस्तित देवताओं जब बचाने से इनकार करते हैं एक आयक प्रभु का प्राकट्टे हो गया प्रभु को गजेंद्र ने देखा मात्र और अत्यंत व्याकुल वस्था में गजेंद्र ने हे नारायन प्रणाम कह करके उस अपने सुन्ड के एक कमल के पुष्प को उच्छाल दिया थे लेकिन प्रभु गजेंद्र जितने आर्त है भगवान उतने ही उतकट है शिक्देजी महराज की वर्णशेली का कमाल ये है भगवान ने वहाँ पर आकर के अपने चक्र को उठाया नहीं भगवान तो चक्र को सिद्ध करके ही आये और देखा मात और दूसरे ख्षन चक्र ने उस मगर का अश्रत छेद कर दिया शुन नाराण भगवान गीजे कम्तजवदार्त मुपलभ्य जगन निवासा स्तोत्रन निशम्मे दिविजई सहसं उस्तवद्वी चंदो मये न गरुडे न समयमाना चक्रा इधो ब्यगमदाशु यतो गजेंद्रा वैकुंत से चलते समय ही भगवान चक्र को सिद्ध करके चले हैं आराम से आये और फिर चक्र को सिद्ध नहीं किया डूबते गजरा करीं सारे की सारे दिवता पुषपों की वृष्टी करते हैं जैजैकार करते हैं मन्नारा इडवगवान की जैन तेशाम हम समुद्धरता तेशाम हम समुद्धरता मृत्य संसार सागरा भवामी नचिरात पार्थ मैयावे शितचेत देखो कुछ मत पढ़ो लेकिन गीता पड़े बिना मरना नहीं कभी न कोई तो मरना ही है गीता को आत्मसाथ करने का प्रयास करके जाना गीता मृत्युन जैशास्त रहे भगवान का वचन भगवद गीता में अरजन जिसने पूरा अमन मेरी और लगा दिया उसको मैं कहीं से भी आकर के बचाता ही बचाता हूँ और हम समुद्धरता कौन आएगा कैसे बचाएगा आपका लॉजिक काम नहीं करेगा और कुछ तो भी हो जाएगा जाना आवर्शक्ता केवल एक बात की हमारा मन तीवर सम्वेग से भगवान में लगे कितना धन लाकर के देने पर कितने डॉलर लाकर के देने पर कितना और दान धर्म करने पर और कितना जब करने पर कितना तब करने पर कितनी आत्रा करने पर ये सारी बाते भगवान ने नहीं कही भगवान ने का तीवर सम्मेग से पूरा मन जिसने मुझ में लगा दिये मैं आवेशित चे आवेशित हम भगवद आविश्ट हो जाए गरत नहीं मानेंगे तो दूसरे शब्ले का प्रयोग करता हूँ जैसे भूत लगता है किसी को वैसे भगवान लग जाए भूत प्रयत का आवेश होता है अरे कभी भगवान का भी आवेशो सकता है नहीं कैste? that is the highest type of madness one can have it's God's grace that all saints had jis ko bhoot lagtatya na aisa kehti pher wo wunhi hota hai us ke bhter se wo bhoot hai bholta hai wo hi khaata hai pher wo kitna bhi khaata hai aur kuch bhi bholta hai yeh di bhoot ke liye sakti hai toh yeh bhagwawan ke liye toh jyadha sakti hai jyana rakhna pher wo wakti nahi bholta hai bhagwawan bholta hai pher wakti nahi leta hai bhagwawan leta hai pher wakti nahi deta hai bhagwawan deta hai sant bhagwaz svaroob ho jate mayyavest chetasa avishta chitata gajendra nye jaysehi apna mastak prabhu ke cherno me dhara gajendra ka abhi shri chhud gaya ji ya purel meka indra dunna nama ka raja ta mersi agasthi ke shabh se isi yuni mein aya ta bhagwawan ne kiaval sankat se mukta nahi kiya bhagwawan ne pashu yuni se bhi mukta kar liya gajendra nmokshka ya dhyay sarae sankatou se chudhane wala hai shrivat bhagwawan kiaval kathayi nye ya kiaval shabh ya grantta nye ya anuhthe ya grantta kashi hindu shri dhalay ke samasthapak pujj maha manah malwi ji maharaj ruj gajendra mokshke 11 paat karat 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 ar unhau nne lkkar kaya lkha hai bdaye se bdaye sankat meyre oopar aye or mene siedhe chud gaya iska karan mene gajendra mokshke ka parat kia bhagwawan shukhdeev ji maharaj rannan kaktay rajan deva dhto mey akstar yudh chalta hai dhto ke guru shukra maharaj yudh mey mrt dhto dhto ko sanjeevani vidyya se jivit kar ljet te hai dhto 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 ke paas aisy wawasthah nahi hai is liye prabhu ke sujhaw se khir saagr ka man tn karke amrita ka kumbh krabh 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 अकले देवताओं से ये काम होने वाला नहीं था दिछ्टों के साथ सम्झोता किया उनकी शर्तों को मान लिया मंदराचर परवत की मतनी बनाई वासुकी सरप की रसी बनी वासुकी के पूच्च की और देवताओं को पकड़ना पड़ा मुख की और दिक्तों ने पकड़ा भगवान स्वयम उस परवत के उपर विराजित है मंतन का कारिया आरम्ब हुआ लेकिन यह परवत सागर में डूबने लगा उस परवत को धरन करने के लिए भगवान विशाल का एक कूर्म का अवतार धरन कर लेते हैं कूर्मनाराइन भगवान की जैन अब मंतन ठीक से आरम्ब हुआ मंतन हो रहा है अमृत की प्राप्ती के लिए लेकिन सबसे पहले निकला अत्त भीशन जहर उस भयंकर हाला हल जहर को देख करके सारे देवता और सारे देट भावीत हो गए इसका क्या किया जाए इसको जल में छोड़ेंगे तो सारे जलाशे जलाशे में निमास करने वाले जल्चर मरेंगे भूमी के उपर रखने से स्थल्चर मरेंगे आपके भाशा में बोलना हो तो इसको डिस्पोस कैसे किया जाए अब इसका क्या करना देख्टों ने पहली कही दिया हम तो आपके लाब के साज़ेदार है नुकसान तुमारा आई बारी देवताओं की देवताओं में इस कालकूट को पचाने की ख्षमता कहा है सारी देवता बिचार करते है जाने जैसा एक इस्थाने है कैलाज पचालो सारे कैलाज के उपर गए भगवान महादेव जी का स्तवन किया अब देखो वास्तों में इस जहर के साथ महादेव जी का कोई संबंद नहीं है सुझाओ भगवान का मंतन देवत इत्तियों का अच्छा अम्रुत निकला तो उसमें हिस्से करने वाले दूसरी थे रत्नों का बटवारा हुआ तो उसमें भी महादेव जी किसी को याद नहीं आए लेकिन जहर जब आया न महादेव यहां पर भगवान महादेव जी के मुझसे आया हुआ एक वाक्ति मुझे बहुत प्रीय है देवताओं की यह रुक्ति भगवान महादेव जानते है यह देवता की आज के थोड़ी परचा के है महादेव जी के यह तो ऐसे ही है रोग नहीं है सीद्वादेव जी के सकते हैं मैसम हमद्दे जा और महादेव जी नहीं कहें तो भी पार्वती जी बैठी है महाँ पर वो कह दे क्या किया महादेव जी ने महादेव जी ने पार्वती की और देखा और कहा पार्वती मुझे ये पीना चाहिए मैं महादेव न और बढ़ों की बढ़ाई इसे में होती है एक यह तावान्य प्रहोर अर्थों या दीन परी पालन जो दीन दुखितों का पालन नहीं करें वो बढ़े कायके दुख में आपत्ती में फसे हुए लोगों के लिए आधार नहीं बने तो बढ़े कायके मैं बड़ा मैं बड़ा का इसे बड़ा देखो जीवन में क्यों धन कमा करके अपने को बड़ा मत कहलाना कोई आपको कहने वाला ही नहीं अरे बहुत कमाने वाले बहुत आये और बहुत चले गए संसार ने याद उनको रखा है जिनों ने अपनी दवलत लोगों की सेवा के लिए अरपन की है जो दीन दुक्षितों के सहारे बन गए जब कि अने एक बार सवाज उनकी वो कदर भी नहीं कर सकती लेकर उनको उनकी भी कोई बात नहीं थी